Tonk जिले में त्रिवेणी संगम पर स्थित जोधपुरिया देवधाम पर बने मासी बांध पर भराव क्षमता पूरी होने पर लबालब होकर चादर चलने लगी। पानी की आवक लगातार होने से बांध पर धीरे धीरे चादर एक इंच से नौ इंच तक जा पहुंची। सहायक अभियंता के मुताबिक बांध के सभी पांच गेट करीब दो दो फीट खोलकर पानी की निकासी की गई। मासी बांध पीपलू उपखंड क्षेत्र की समृद्धि खुशहाली का प्रतीक है, जो डेढ़ दशक में केवल छह बार ही लबालब हुआ है। वहीं तीन बार चादर चली है। इसका मुख्य कारण जलभराव करने वाली नदियों के रास्ते में रोककर बनाए हुए दर्जनों anicut है। बुजुर्गों के अनुसार 1981 के बाद बांध भरने के बाद छोड़े गए पानी से मासी नदी अपने वास्तविक स्वरूप में नजर आई। बांध को भरने में सहायक बांडी नदी भी अपने पूरे वेग से बही, जिसके चलते बांध लबालब हुआ। बांध में मासी नदी के अलावा सहायक नदी बांडी खेराखशी से इस बार अच्छी पानी की आवक हुई। मासी बांध 2011, 2019, 2022 में लबालब हुआ था। करौली जिले के सबसे बड़े panchna bandh के तीन गेटों से शनिवार को भी गंभीर नदी में पानी की निकासी की जा रही है। हालांकि अब पानी की निकासी कम कर दी गई है। ये पानी करीब 48 किलोमीटर दूर Mahuibrahimpur की गंभीर नदी में पहुंच गया है। गंभीर नदी के anicut पर शनिवार को चादर चल निकली। जल संसाधन विभाग के अधिशासी अभियंता Sushil Kumar Gupta ने बताया कि बांध से तीन दिन भी गंभीर नदी में पानी की निकासी जारी रही। हालांकि अब बांध के तीनों गेट से पानी की निकासी कम कर दी गई है। तीनों गेटों से 1200 क्यूसेक पानी की निकासी कर दी गई। बांध का जलस्तर अब दो सौ सत्तावन दशमलव दो मीटर पर है। दोपहर तक बांध से 340 एमसीएफटी पानी की निकासी हो चुकी थी। गौरतलब है कि गुरुवार को बांध के लबालब होने के बाद जल संसाधन ने बांध के तीन गेट खोलकर गंभीर नदी में पानी की निकासी शुरू की। शुरुआत में बांध के तीनों गेटों से कुल 3000 क्यूसेक पानी निकाला गया। उधर गंभीर नदी में पानी पहुंचने से नदी में पानी की हिलोरें उठने लगी हैं। इससे गंभीर नदी क्षेत्र के ग्रामीणों में खुशी छाई है। उनका कहना है कि सूखी पड़ी नदी में पानी की आवक होने से क्षेत्र के जल स्रोत रिचार्ज होंगे।